हेलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप आई होप आप सब बढ़िया होंगे एक दम मज़े में होंगे तो कल की वीडियो जिसने नहीं देखी वो जरूर से देगा ना क्योंकि इसमें हमने बनाया था पनाई हाउस और हम खड़े हैं अभी ग्राउंड फ्लोर पे और आज हम इसको डग्रेट करने माले डग्रेट ने एक तरह के सीडी वगरे चलने करने में लेती यार तो चलिए का इस वीडियो को सुरू करते हैं कि अ कि अ हम यहां पर सीडी को चड़ाने वाले हैं ऊपर की और क्योंकि हम फ्रस्ट फ्लोर पर जाएंगे अपने उसके बाद सेकंड फ्लोर पर जाएंगे तो उसलिए मुझे थोड़ी सीडी भी चाहिएंगी और ज्यादत बड़ी सीडी ना बना के जो है मैं छोटी सी बनाऊंगा कोने में ताकि जो हैं थोड़ा सा इस पेस को ज्यादा अच्छे तरीके से जो है यूज कर सके क्योंकि इतना बड़ा सीन नहीं है उपर आने जाने के लिए तो फिलाल यह तो सिर्फ डैकॉरेशन के लिए वैसे तना काम रहता नहीं है लेकिन जब हम स्टार्ट करेंगे तो आई होप जो हैं कुछ और अच्छा बना ले सीडिया में नहीं बनाने वाला डायक्ट वाली उसमें थोड़ा सा प्रोब्लम रहता है यह वाली में थोड़ी सी बनाने वाला हूं और देखे यार इसको लगाने में ना काफी परिसान नहीं आती है भाई ओके तो यहां से मैं थोड़ा से इसको कर देता हूं खाली मेरे ख्याल से एक बॉक्स और लिचे लगाना पड़ेगा तो यहां पर लगा देता हमें एक बॉक्स आई होप अब जो है सही लग जाई है ओके बिल्कुल सही हो गया इसको लगाते हैं ओके तो यह डन हो गया बहुत बढ़िया तो ग बहुत बढ़िया तो गाइस यहां पर देखिए हमने पहले सीडी जो हमने बना लिए बड़े तरीके से अपनी ओके तो अब मैं बनाने वाला हूं सेकिंड तो उससे पहले बता दिया इसके मेरे फ्लॉर जो है साप कर दिया था मैं कुछ और लगाना चारा था लेकिन हम मेर तो उन से जो है हमें वूल मिलेगा उसके ठूल हम जो है कारपेट बनाएंगे उन कारपेट को जो है नीचे बचने वाले थो तो नीचे कुछ भी ओ तो दिखेगा नहीं तो इस वे से मैं स्टॉनी लगा रहा हूं तो कोई दिख्कत नहीं क्योंकि पहले मेरे को स्को आपको आपको आडिया लगे वह आप चेंज कर सकते हैं तो देखे फाइनली जो है मैंने दूसरी सीडी ऊपर चड़ा दिया है और यहां तक हम जो आच यह थोड़ा से एक्स्ट्र हो गया और यह मैंने पिले रिसी वे इसे लगाया था तो देखे इधर इसको में बंद कर दे लगा दिया तो इतनी बड़ी वीडियो दिखाने मतलब नहीं था क्योंकि अब सिंपल लगानी है तो देखे यहां पर जो है मैं इसको पुरा फिल कर दूंगा जल्दी से ताकि थोड़ा सा देखने में और अच्छा लगे और वूड़ की मेरे पास कमी नहीं है वूड़ का अब हमें जुरत भी है तो इस राइट वाली यार इस राइट वाली को भी जो है मैंने थोड़ा सा पीछे खिसका दिया क्योंकि स्पेस थोड़ा कम लग रहा था तो अब देखे गाई यह काफी अच्छा जो है देखने के लिए आपको लग रहा होगा और इधर का एरिया थोड़ा सा ओके तो यहां से मैं सको फिल करने की सोच रहा होँ और था कि थोड़ा सा और जो है अच्छा लगे आशा पहिए am मैं जिए सो इस तरह से फिल करता हूं कंटे तो अब यहां से एंट्री करें और यहां से हम उपर और यहां से सीधा उपर जा सुकते हैं काफी कम Stewart कर द ने हमने फिर तो क Ал जो प्रयूट थो हो चुका हैं लेकिन यहां से थोढ़ी Clay Core Link create कर रहा को यह पर जो है मेर को box लगाने हैं डियो कि बनानी है तो मैं मिए जल्दी से complete कर देता हूँ तको मैं रोगा से फील कर देता हूँ ओके बहुत से इसे खैस तो यहां फील करते हैं तो पहुत से ही यह फ़ैनली complete हो चुका है काफी सारी दिवारों पर जो है यह बूद लगानी है और छत्प ही वे लगने आ दूसम्हें लगने ओर यह याँ से खरली करके रिफ्स करदेता हूं लगा और गूट सब्सक्षाजिक तो यहां से एक बोक्स में और निकालूंगा और जल्दी से बूड़ लगा दूगा तो गाइस मेरे को जो है यह वूड़ जाते लगानी पुड़ेंगी तो मैं इसको जल्दी से थोड़ा सा स्कीप करने की सोच रहाँ वीडियो को ओके गाइस तो फाइनली देखे जो है मैंने सारे में वूड़ लगा दिया और अब आप देखी रहोंगे इधर का एरिया देखे यह सब जो है मैंने वूड़ लगा दिया और इधर के एरिये में जो है मैंने वूड़ लगा दी तो ओवर ओल जो है मैंने वूड़ का काम जो ह खतम करती है और अब हमारा घर जो है तोड़ा सा काफी सांदर लग रहा है और इधर का एरिया मैं सोच रहा हूं यार कुछ और लगाने के लिए आई होप हम यहां पर कुछ अच्छा कर पाएं तो मैं सोच रहा हूं एक बोक्स यहां पर लगा देते हैं रुचा गाई तो यहां पर बाकि जाए ग्लास आ जाएगा और जंगे पर तो और लगड़ी का काम खतम हो चुका है जल्दी से मैं जो है का इस ग्लास को लाता हूं करके क्लेक्ट है ओके तो गाइज ग्लास बनाने के लिए हमें चाहिए सेंड और सेंड मेरे पास है ती तो मैं जो है उसको ले करके आगया हूं और हम जल्दी से ग्लास बना देते हैं तो हमने ग्लास बना लिए हैं और काफी सारे ग्लास हमारे तो लगा दी आगे टोर्च भी हमंचेंज करने वाले क्योंकि मेरे को यह वाले टोर्ज अच्छी लगती ही नी लाल टैन यूज करूंगा मैं मैं जब आपास आइरन-वाई-्रन ओगे तो फिलाल देखिए यहाँ पे जो है हम लगाने वाले है ऑके उपस तक यहां का अरिया यह एरिया बचा है तो मैं इसको यहां फिल कर देता हूं तक यह देखने में थोड़ा सा और लूग जो है काफी अच्छा दे ओके तो गाइस देखिए हमने सारे में गलास लगा दिया है तो ऑवर ओल जो हमारा गलास का काम भी जो है खतम हो चुका है और मैं कोशिच करूँगा आपको एक बार दिखा दूँकि कैसा यह देखने में लगेगा ओके तो गाइस फाइनली देखे यह कुछ ऐसा लुक दे रहा है और भाई अब जब साथ के साथ इसको डेकोरेट और करते जाएंगे तो यह थोड़ा सा और बढ़ी अलगने लग जाएगा तो यहां पर मेरे को थोड़ा सा सोच रहा हूं कि मैं यहां पर भी जो है गलास लगाँ ताकि यह थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे क्रीपर वगएरा तो यहां कोई नहीं आने वाला क्योंकि अगर आएगा भी तो थोड़ा सा फ्रेंट थोड़ा ज्यादा कुछ नी तूट पाएगा तो आई होप मैं सोच रहा हूं दर भी जो है स्टोन वगरा लगा दू नो कोबल स्टोन वगरा पर देखते हैं लेकिन मैं सोच रहा हूं लैट कि ओके तो अभी तो जो है किलियर जंगाय पर है और आई थिंक और सब सही जा रहा है तो मैं कोशिच करूंगा इसके राइट और लेफ्ट में जो है एक दो पेड़ लगा हूं और उसके बाद जो हम खेती शुरू करेंगे तो नीचे का फ्लोर भी में चेंज करने वाला वाइस तो आई होप अब जो हमने घर में जो है इतना करना था वह हमने कर दिया अब तो जो वीडियो के साथ साथ जो है मुसको चेंज कर जाएंगे तो यह मेरे को थोड़ा सच्छा नहीं लग रहा तो मैं इसको भी यहां से अठाके सेंड यूज करता हूं आई होप सैंड को थोड़ा सब्सक्राइब करते रहेंगे तो वीडियो में जो है कवर होता रहेगा उसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं तो फिलाल देखिए यहां पर मैं जो है सैंड यूज करता हूं और देखते हैं कैसी लगती है ओके यहां पर लगा दिया ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ओके तो ओवर ओल जो है सब सही है आई होप जो है आपको अच्छी लग रही हो कमेंट करके जरूर से बताना बहुत सही ओके गाइस ओके तो फाइनल गाइस मैं आपको लुक दिखा देता हूं इसका ओके तो यह कुछ ऐसा देखने में पर बने वाले माइनट्क्राफ्ट ऑके गाईज मिल दके लिए तब तक लिए बायाय टेक चर टीए अन्य हम फखओ फोकुफ